नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी कहानी लेकर के आए हैं जो कि आपको जीवन में बहुत ही काम आएगी। अगर आप इस नीलकंठ पक्षी की ये आठ बातें सुन लेते हैं और अपनी औलाद को भी, अपने आने वाली पीढ़ी को भी अगर सिखा देते हैं तो आप गरीबी के चंगुल में नहीं फंसेंगे। इस कहानी को जो भी सुन लेता है उसे गरीबी के दिन नहीं देखने पड़ते हैं। तो दोस्तों, यह नीलकंठ पक्षी की यह आठ बातें कौन सी है, तो आइए कहानी शुरू करते हैं। दोस्तों, नीलकंठ पक्षी का एक जोड़ा एक नगर में रहा करता था। दोस्तों, नीलकंठ पति और पत्नी दोनों ही एक पेड़ पर रहा करते थे। पत्नी बहुत ही जिज्ञासु प्रवृत्ति की थी, वह कुछ जानने की इच्छा रखती थी। एक दिन वह पति पत्नी एक पेड़ पर बैठे हुए थे। पत्नी बोली, मेरा मन बहुत ही बेचैन हो रहा है। अपने पति से कही, कुछ ऐसी कहानी बताओ, कुछ ऐसी कहानी हमें सुनाओ जिससे कि हमारे मन को शांति मिल सके। पति ने कहा, चलो ठीक है, मैं एक कहानी तुमको सुनाता हूँ। और आज मैं एक ऐसी कहानी सुनाता हूँ, एक अमीर बहन और एक गरीब भाई की कहानी सुनाता हूँ। इस कहानी को सुनकर तुम्हें यह मालूम हो जाएगा कि बहन और भाई का रिश्ता क्या होता है। कहानी से तुम्हें यह जानने को मिलेगा कि मनुष्य पर गरीबी क्यों आती है, कौन से कार्य अगर मनुष्य करता है तो वह गरीबी के चंगुल में फंस जाता है, और कौन से कार्य करने से मनुष्य गरीबी से निकल नहीं पाता है और दिन प्रतिदिन वह गरीबी के चंगुल में फंसता ही जाता है। दोस्तों, उसके बाद नीलकंठ कहता है कि तुम ध्यान से सुनो, मैं कहानी तुमको सुनाता हूँ। तो दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं। किसी नगर में एक अमीर किसान रहा करता था। वह पति पत्नी बहुत ही प्रेम से रहा करते थे। कुछ दिन बीत जाने के बाद उस किसान का जुड़वा संतान पैदा हुए, एक लड़की और एक लड़का। उसके बाद वह किसान लड़के का नाम सोहन रखता है और दूसरा जो लड़की पैदा हुई थी उसका नाम सुनीता रखता है। धीरे धीरे वह बड़े होने लगे। एक दिन वह समय आया कि दोनों का विवाह करने की चिंता उस किसान को सताने लगी।
और वह सोचने लगा कि मैं लड़की का विवाह कर दूं। एक दिन वह शहर जाता है और एक धनी व्यापारी के लड़के से अपने लड़की की शादी कर देता है। उसके बाद उसकी लड़की जो सुनीता थी वह अपने ससुराल चली जाती है। वह अपने फिर पत्नी से शादी करने के बाद वह अपनी पत्नी से कहता है, भगवान न जाने किसको अमीर बना दे और न जाने भगवान कब किसको गरीब बना दे। अब वह किसान कुछ दिन बीत जाने के बाद बीमारी की चपेट में आ जाता है। उसका लड़का जो सोहन था वो बड़े बड़े अस्पतालों में अपने पिता को लेकर के जाता है, बहुत धन खर्च करता है और इलाज कराता है, लेकिन बीमारी में कोई भी सुधार नहीं आती है। वह किसान दिन प्रतिदिन उसकी सेहत गिरती जाती है। एक दिन वह किसान अपने बेटे यानी सोहन को बुला करके और कहता है, बेटा कोई भी कार्य अगर न हो जाए, न हो पाए तो उसे ईश्वर के भरोसे छोड़ देना चाहिए। मेरी चिंता तुम छोड़ दो, तुम विवाह करके और अपनी गृहस्थी बसा लो और अपना आगे का जीवन जियो। दोस्तों, कुछ दिन बीत जाने के बाद वह किसान अपने लड़के का एक गरीब किसान की लड़की से विवाह कर देता है, क्योंकि उस किसान यह जानता था कि मेरा कोई भरोसा नहीं है, न जाने कब हम ऊपर चले जाएं। दोस्तों, फिर अपने लड़के का विवाह करने के बाद कुछ दिन बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। उसका लड़का जो सोहन था, उस अपने पिता का जो कुछ धन कुछ बचा हुआ था वह अंतिम संस्कार में खर्च कर देता है। दोस्तों, अब उसके पास कोई भी धन नहीं बचा था। जो भी उसके पास धन था, खेती बाड़ी थी, वह सब कुछ बिक चुका था। उसके बाद सोहन जो है बहुत ही दीनहीन हो जाता है और गांव के बाहर जाकर के एक मड़ई डालता है और पति और पत्नी वहाँ रहने लगते हैं और मजदूरी करके अपना पेट पालन करता है। उधर दोस्तों, जब बहन को यह सब मालूम होता है, क्योंकि उसकी बहन बहुत ही धनवान थी, जब मालूम होता है तो बहन ने अपने भाई से घृणा करने लगती है और बिल्कुल ही उससे नाता तोड़ देती है। जब अपने भाई का यह स्थिति मालूम होती है कि वह बहुत ही दीनहीन हो गया है, दीनहीन हो गया है और उसकी आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गई है, तो वह सोचती है कि अगर हम अपने भाई से रिश्ता रखेंगे, वह हमारे ससुराल अगर आएगा तो हमारी बहुत ही बदनामी होगी। इस वजह से वह अपने भाई से रिश्ता तोड़ लेती है, न वहाँ जाती है न आती है। सोहन को भी यह मालूम रहता है। सोहन अपन इधर उधर मजदूरी मेहनत करके अपना दिन काटता है। कुछ दिन बीत जाने के बाद सुनीता के यानी उसकी बहन के लड़के की शादी पड़ती है, लेकिन सुनीता अपने भाई को निमंत्रण नहीं देती है। भाई को किसी तरह यह मालूम हो जाता है कि हमारे बहन के लड़के का शादी पड़ा हुआ है। यह सुनकर सोहन बहुत ही खुश होता है और आकर के अपनी पत्नी से कहता है कि मेरी बहन के लड़के की शादी पड़ी हुई है और तुम भी तैयार हो जाओ, वहाँ चलना है। पत्नी भी बहुत खुश होती है कि इसी बहाने हम जा कर के अपने ननद से मिल लेंगे। उसके बाद पत्नी बोलती है सोहन से, पत्नी बोली कि आपको निमंत्रण आया है कि नहीं आया है। इस पर सोहन बोला, वह बड़े लोग हैं, हो सके मुझे निमंत्रण देने के लिए भूल गए हों या निमंत्रण दिए हों तो मुझे नहीं मिल पाया हो। उसके बाद पत्नी बोली, आप भले ही जाइए, मैं तो नहीं जाऊंगी। इस पर सोहन बोलता है, ठीक है, तुम भले ही नहीं जाओगे, तुम अपने बच्चों के साथ, लड़कों के साथ तुम घर रहो, मैं अकेले ही चला जाता हूँ। भाई ने किसी से उधार पैसे लेकर के, यानी सोहन ने किसी से उधार पैसे लिए और अपने बहन को सुंदर वस्त्र खरीदे, अपने बहन के लड़के के लिए सुंदर वस्त्र खरीदे और वस्त्र लेकर के और ससुराल पहुंच जाता है। पैदल पैदल चलते चलते दरवाजे पर जब पहुंचता है तो अपने बहन के दरवाजे पर एक तरफ खड़ा होकर के अपने बहन के आने का इंतजार करने लगता है। दोस्तों, एक जगह खड़ा होकर के जब वह इंतज़ार करने लगता है, उसके बाद जो उसके बहन की जेठानी थी, जेठानी जा रही थी, तब तक जेठानी का नज़र सोहन पर पड़ जाता है। जेठानी जा करके और अंदर सुनीता को बताती है कि तुम्हारा भाई आया है, दरवाजे पर खड़ा है। तब वह जेठानी से पूछती है सुनीता कि वह कैसा कपड़ा पहना हुआ है, वह कैसा देखने में लग रहा है। तो जेठानी बताती है वह फटा पुराना कपड़ा पहन करके एक तरफ दरवाजे के पास खड़ा है। सुनीता ने नज़र बचाते हुए आती है और अपने भाई को पकड़ करके एक पीछे वाले घर के पीछे ले जा कर के कमरे में बैठाती है और बोलती है अपने भाई से कि तुम्हें निमंत्रण कौन दिया था? जब तुम्हें निमंत्रण नहीं था तो आने की क्या ज़रूरत थी? अगर अपना नहीं तो हमारा कम से कम इज्जत का ख्याल किए होते, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। यह सब सोहन सुन रहा था और कुछ न बोला। ठीक है, अगर तुम आ भी गए हो तो इस कमरे में से बाहर मत निकलना और इस कमरे में तुम बैठे रहो। मैं जब खाना बन जाएगा तो तुम्हें ला करके दे दूंगी और तुम खा करके पीछे के दरवाजे से चले जाना। उसके बाद सोहन सब बातें सुनने के बाद अपने बहन को कपड़ा जो झोला में लिया था वो दे देता है। बहन सुनीता जो थी कपड़ा लेकर के उस कमरे से जब निकली तो उसमें कुंडी लगा दी। इधर सोहन बैठ करके अपने बहन के आने का इंतज़ार करने लगा। <coughs> बहन जो थी वह जाने के बाद किसी काम में व्यस्त हो गई। इधर सोहन को उस कमरे में बैठे बैठे तीन दिन बीत गए और प्यास के मारे वह बेहोश होने लगा। सोहन अंधेरी कमरे में बैठे बैठे उसके बाद सोहन ने आवाज़ भी लगाया, लेकिन कोई कुंडी नहीं खोला। सोहन को बहुत प्यास लग गई थी। तीन दिन से वह उस कमरे में पड़ा था। वह सोचता था कि अब तो मेरी जान निकल जाएगी, अपने बीवी बच्चों से भी मुझे मुलाकात नहीं हो पाएगी।
दोस्तों, वह जमीन पर पड़ा हुआ था, बेहोश हो रहा था। तब तक उस कमरे के पास से किसी के पायल की आवाज़ आती है। वह कोई और नहीं थी, सुनीता की जेठानी थी। उसके बाद सोहन ने दरवाज़ा को खटखटाया। सुनीता की जेठानी वह दरवाज़ा खोलती है और सोहन से पूछती है, किसने यह कमरा बंद कर दिया था? सोहन सब बातें छुपा लेता है और कहता है कि मैं इस कमरे में आराम कर रहा था, किसी ने गलती से आगे से कमरा बंद कर दिया। उसके बाद सोहन कमरे से निकलता है और पीछे के दरवाजे से अपने घर के लिए निकल जाता है। वह भूख और प्यास से पागल हो रहा था। चलते चलते बहुत दूर चला आता है और उसे चक्कर आकर के वह गिर जाता है। गिरने के बाद थोड़ी देर बाद जब उसे होश आता है तो वह देखता है कि एक बूढ़ी माँ के गोद में मैं पड़ा हूँ, मैं सिर रख करके सोया हूँ और वह मुझे पंखी डुला रही है। दोस्तों, उसके बाद वह उठता है और बूढ़ी माँ का प्रणाम करता है। प्रणाम करने के बाद वह चलने की आज्ञा मानता मांगता है। दोस्तों दोस्तों वह बूढ़ी माँ कहती है, बेटा कहाँ से आ रहे हो? तो सोहन ने बताया कि मैं अपने बहन के यहाँ से आ रहा हूँ, बहन के यहाँ शादी पड़ी थी, वहीं मैं गया था और मैं अपने घर के लिए जा रहा हूँ। उसके बाद सोहन चल देता है। दोस्तों, उसके बाद वह बूढ़ी माँ ने पूछा, बेटा मेरे एक प्रश्न का जवाब अगर दे सकते हो तो दे दो। तुम अपने बहन के पास गए थे और तुम अपने बहन के घर शादी में गए थे और बहन आते समय तुम्हें कुछ नहीं दिया, तुम्हारे बीवी बच्चों के लिए मिठाइयाँ भी नहीं दी, तुम इसी तरह से जा रहे हो। उसके बाद सोहन का आंख आंसुओं से भर जाता है और वह बूढ़ी माँ को सारी बातें बता देता है कि मैं तीन दिन से भूखा हूँ माँ, मैं कुछ नहीं खाया हूँ। इस पर बूढ़ी माँ कहती है, बेटा, यहाँ से कुछ ही दूरी पर हमारा एक बागीचा है, उसमें अनेकों प्रकार के फल लगे हुए हैं। चल करके अपने इच्छा भर अपना पेट भर लो, खा लो। उसके बाद बच्चों के लिए एक थैले में कुछ फल भर लेना कि तुम घर पर जाओगे तो तुम्हारी इज्जत बची रहेगी, तुम्हारे बच्चे दौड़ करके आएंगे तो तुम उन्हें फल दे सकोगे। जब बूढ़ी माँ की बात सोहन सुनता है तो कहता है ठीक है। उसके बाद सोहन जाकर के बागीचे में अनेकों प्रकार के फल अपनी इच्छा भर खाता है और कुछ फल लेकर के चल देता है। तब बूढ़ी माँ ने कहा, जाते वक्त बेटा यह मेरी आठ बातें तुम याद रखना। अगर यह बात तुमने अपने जीवन में याद रखी तो तुम्हारे बहुत ही काम आएगी। वह बूढ़ी माँ आठ बातें सोहन को बताती है। इसके बाद वो घर को चला जाता है। जब घर पर अपने पहुंचता है तो बच्चे दौड़ कर आते हैं, पिताजी हमारे आ गए, बुआ के घर से आए हैं। इस पर सोहन ने थैला, पत्नी भी आती है, सोहन ने थैला अपने पत्नी को पकड़ा देता है और कहता है बच्चों को फल दे दो, और बाहर निकल आता है। दोस्तों, वह थैले में सोने हीरे से भरे हुए थे। पत्नी जब अनार को फोड़ती थी तो उसमें हीरे के दाने निकलते थे। जब आम को पत्नी काटती थी तो उसमें सोने के गुठलियां निकलती थी। उसके बाद पत्नी बाहर निकल करके जाती है और अपने पति से कहती है कि तुम शादी में गए थे, ये क्या लाए हो? इस पर सोहन ने सोचा शायद मैं फल लेकर के आया हूँ, पत्नी को और बच्चों को पसंद नहीं आया है तो इसलिए बोल रही है मुझे लड्डू पेड़ा लाना था। उस पर सोहन ने बोला, जो मुझे बहन ने दिया वह मैं लेकर के चला आया। इसके बाद पत्नी हाथ पकड़ करके अपने पति को यानी सोहन को घर के अंदर ले जाती है और थैला जो भरा हुआ था वह थैला पलट देती है। वह थैला में हीरे सोने चांदी भरे हुए थे। दोस्तों, जब सोहन ने देखा तो वह समझ जाता है कि वह बूढ़ी माँ कोई साधारण औरत नहीं थी।
सोहन की पत्नी बोलती है, हम लोगों का तो भाग्य ही बदल गया। सोहन समझ जाता है कि वह बूढ़ी माँ कोई साधारण बूढ़ी माँ नहीं थी। और वह बूढ़ी माँ कौन थी? तो दोस्तों, वह बूढ़ी माँ सोहन की जो पत्नी रात दिन जो पूजा करती थी जिस देवी माँ की, वह देवी माँ ही जा कर के सोहन को बचाती हैं और सोहन को फल के रूप में यह हीरे सोने चांदी दी रहती हैं। कुछ दिन बीत जाने के बाद सोहन आलीशान महल बनवाता है, बहुत बड़ा घर बनवाता है दोस्तों। उसके बाद उसको देख करके लोग मान सम्मान देने लगते हैं। सोहन एक बड़ा आदमी के रूप में वहाँ अपने नगर में रहने लगता है। एक दिन पत्नी बोलती है, सोहन को पत्नी बोली, देखो बहुत दिन हो गए हैं, सब लोग मैके जा रहे हैं, तुम भी अपने बहन को जाओ और बुला करके ले आओ, इसी बहाने हमें ननद से भी भेंट हो जाएगी। यह बात सुन करके सोहन बहन के घर के लिए चल देता है। दोस्तों, सोहन जा करके फिर उसी जगह खड़ा होता है जहां इसके पहले आकर के वह घर के दरवाजे के एक तरफ खड़ा हुआ था। जेठानी की नज़र पड़ती है और वह जा करके फिर सुनीता से कहती है कि तुम्हारा भाई आया हुआ है। सुनीता बोलती है, कोई भी भिखारी हमारा भाई नहीं हो सकता। जेठानी बोली, इस बार तुम्हारा भाई कोई राजा महाराजा की तरह आया है, भिखारी की तरह नहीं आया है। तुम्हारा भाई आभूषणों से लदा हुआ है, बहुत ज़्यादा आभूषण पहना हुआ है, रथ भी उसके बगल में खड़ा है, चार चार सैनिक खड़े हैं। दोस्तों, देखने से लगता है कि कोई कोई तुम्हारा भाई राजा महाराजा से कम नहीं है। दोस्तों, सच्चाई देखने के लिए सुनीता जाती है और छुप करके देखती है। देखने के बाद उसका होश उड़ जाता है। उसके बाद सुनीता घर में जाती है और आरती का थाल सजा करके लेकर के आती है और अपने भाई को आरती उतारने लगती है और ले जा कर के बैठा बैठाती है, क्षमा मांगती है और कहती है, भाई मुझे बहुत गलती हो गई, उसको खिलाती पिलाती है। उसके बाद भाई कहता है, मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ। भाई के साथ रथ में बैठ करके फिर वह मैके के लिए चल देती है। अपने बहन को लेकर के भाई ने जब अपने घर पहुंचा तो सुनीता ने जब अपने भाई का घर देखा, महल के जैसे था, नौकर चाकर लगे हुए थे। वो सोचती थी कि मेरा भाई बहुत ही धनवान हो गया। उसके बाद सोहन की पत्नी यानी सुनीता अपने ननद की बहुत ही खातिरदारी करती है। जब ननद को जाने का समय होता है तो सुनीता अपने पति यानी सोहन से बोलती है कि हमारे ननद का जाने का समय हो, हो गया है, तुम जा कर के बाजार से कुछ उपहार लेते आओ। क्योंकि सुनीता तो यही जानती है कि यह जो कुछ भी है वो हमारे ननद की ही दी हुई है। दोस्तों, उसके बाद सोहन बाजार के लिए जाता है कि बाजार जा कर के अपने बहन के लिए कुछ उपहार लेता आऊं। सोहन जा कर के एक मोची के दुकान पर पहुंचता है और पहुंचने के बाद मोची से बोलता है कि एक ऐसी जूती बना दो जो हमारी बहन चले। तो यह आठ बातें वह बारी बारी बोले। मोची बोलता है कि ऐसी जूती बनाने के लिए ज़्यादा पैसे लगेंगे। सोहन बोलता है, तुम्हें मुँह मांगा मैं कीमत दूंगा, लेकिन जब हमारी बहन चले तो वह बारी बारी करके यह आठ बातें वह जूती बोले। जो मैं ये आठ बातें बताने जा रहा हूँ मोची भाई तुम ध्यान से सुनो। उसके बाद सोहन बताता है, पहली बात दोस्तों, पहली बात सोहन मोची को क्या बताता है, बात ज्ञान की है कही, मानो तू मत भूल, होती है अज्ञानता निर्धनता का मूल। उसके बाद दूसरी बात क्या बताता है, समय भरोसे बैठता रहता सदैव गरीब, बिना कर्म के बदले नहीं उसका कभी नसीब। तीसरी बात बताता है, आलस कर रहता सदा, जो परिवर्तनहीन वही को दीन कर्म कर करे सदा स्वयं को दीन। दोस्तों, आलस कर रहता सदा जो परिवर्तनहीन, वही कर्म कर फिर करे कहे स्वयं को दीन। चौथी बात फिर सोहन बताता है, नहीं गरीबी से बड़ा है कोई अभिश्राप, हासिल करके ज्ञान ही करो दूर अब आप। चौथी बात सोहन बताता है, दोष समय को दो नहीं, नहीं बनो मजबूर, कर्म साधना में जुटो करो गरीबी दूर। छठवीं बात सोहन उस मोची को बताता है, कर्म कभी करता नहीं कोसे सदा नसीब, भाग्य भरोसे बैठता वो मानो रहे सदा गरीब। सातवीं बात बताता है सोहन, अज्ञानी पर ही सदा करे गरीबी वार, विजयी होता युद्ध में ज्ञान सदा हथियार। हे मोची भाई, मेरी बहन जब आठवां कदम रखे तो यह बात जूती को बोलना चाहिए, पैसों के बाजार में बदल गई तहजीब, धन दौलत से जुड़ रही रिश्ते हुए गरीब। हे मोची भाई, आठवीं बातें मैं तुमको बता दिया। जब मेरी बहन जूतियां पहनकर चले तो यह आठ बातें उसे सुनने को मिले। भाई फिर सोचने लगा, जब यह जूतियां पहन करके मेरी बहन चलेगी तो ये आठ बातें जब वह सुनेगी तो उसे अपने गलती का एहसास होगा। दोस्तों, घमंड में आकर के उसने अपने भाई का अपमान किया था और अपने भाई का अपमान नहीं करना चाहिए था। दोस्तों, इस प्रकार अपने बहन के लिए हीरे मोती से जुड़े हुए सोने चांदी से वह जूतियां बनवाता है और उपहार के स्वरूप में ले आकर के अपने बहन को देता है। बहन देख करके बहुत ही खुश हो जाती है, इतने महंगे जूती हमारे भाई ने बनवा करके हमारे लिए ले आया। उसके बाद वह ले करके ससुराल चली जाती है। ससुराल जाने के बाद में वहाँ जेठ देवरानी, जेठ जेठानी, सास ससुर सब लोगों को अपनी भेंट दिखाती है। सोने चांदी से जड़ी हुई जूती को पहन करके और जैसे ही चलने, चल करके वह दिखाती है तो जूती बोलती है, पैसों के बाजार में बदल गई तहजीब, धन दौलत से जुड़ रही रिश्ते हुए गरीब। दोस्तों, सुनीता जो थी सुन करके उसका सर सिर से झुक जाता है और उसे अपने गलती का एहसास होता है कि अपने भाई को ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। भाई को याद करके वह रोने लगती है। तब जेठानी ने अपने देवरानी से कही, यानी सुनीता से कहती है, मैंने पैसों के, सुनीता बोलती है, मैं पैसों के घमंड में आकर के अपने भाई को एक गिलास पानी भी के लिए भी नहीं पूछी, उसका बहुत ही अपमान किया। उस पर फिर देखो मेरे भाई ने मुझे कितनी कीमती जूतियां बनवा करके दी है, मुझे तो अपने आप पर घृणा होने लगी है। इस पर सुनीता की जेठानी समझाने लगती है, जो हो गया उसे भूल जाओ और मैं तुम्हें बताती हूँ, जो व्यक्ति, यह आठ बातें तुम ध्यान रखना, जो व्यक्ति धन दौलत से घमंड करता है, धन दौलत के घमंड में आकर के और किसी को अपमान करता है, उसे माता लक्ष्मी उस व्यक्ति से दूर चली जाती हैं। और यह मेरी आठ बातें तुम ध्यान से सुनना। सुनीता की जेठानी ने सुनीता को यह आठ बातें बताती हैं और कहती है, जो व्यक्ति रात्रि में जूठे बर्तन रखता हो, खाने पीने का चीज़ बर्बाद करता हो, वह जल्दी ही निर्धन हो जाता है और उसके घर से माता लक्ष्मी नाराज होकर के चली जाती हैं। दूसरी बात, जिस घर में स्त्री का अपमान होता हो, जिस घर में सुबह शाम झगड़े होते हैं, उस घर से भी माता लक्ष्मी रुष्ट होकर के चली जाती हैं। और जिस घर में दोस्तों स्त्री या पुरुष सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू लगाता हो, उस घर से भी माता लक्ष्मी रुष्ट होकर के चली जाती हैं। दोस्तों, जिस घर में पैसों का कदर नहीं होता है, फिजूल खर्च होता है, उस घर से भी माता लक्ष्मी नाराज होकर के चली जाती हैं। और पांचवी बात जेठानी ने बताया सुनीता को, जो पैसे आने के बाद दूसरों का मान प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाता है, अपमान करता है, अपने धन के बलबूते पर दूसरों को परेशान करता है, उसके भी घर से माता लक्ष्मी रुष्ट होकर के चली जाती हैं और वह व्यक्ति कंगाल हो जाता है। और छठवीं बात, जिस घर के लोग अपने कर्तव्य का पालन नहीं करते हैं, दूसरे दिन पर टालते हैं, आज करना होता है उसे कल करते हैं, कल का परसों करते हैं, उसके घर से भी माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं। सातवीं बात, जिस घर से अपने बड़ों का इज्जत नहीं होता है, अपने बड़ों को कटु वचन लोग बोलते हैं, उस घर से भी माता लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं। और अंतिम और आठवीं बात जेठानी ने बताया, जिस घर के लोग अपने मेहमानों का सम्मान नहीं करते हैं, अपने मेहमान का अपमान करते हैं, किसी के आने पर अपमान करके उसे निरादर करते हैं, आदर भाव नहीं करते हैं, उसके दरवाजे माता लक्ष्मी नहीं आती हैं, उसके घर में अस्थाई वास नहीं करती हैं। और जो औरत अपने दरवाजे पर भिक्षुक आने पर भीख नहीं देती है, उसके घर से भी माता लक्ष्मी चली जाती हैं। दोस्तों, यह आठ बातें जेठानी ने सुनीता को बताती है। इस प्रकार जेठानी की बात यह सुन करके सुनीता को ज्ञान हो जाता है और उसे समझ आ जाता है कि ऐसी बात नहीं हमें करनी चाहिए, यह तो माया आनी जानी है, माया पर कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। ईश्वर न जाने कब किसको गरीब बना दे और कब किसको अमीर बना दे। पैसों का घमंड में आकर के किसी का अपमान या अनादर नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल घंटी को दबाना न भूलिएगा। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक कहानी के साथ। धन्यवाद।